क्या आप सोच सकते हैं कि किसी CSP की पिटाई वो भी महिला CSP की पिटाई कोई बहु थानेदार कर दे जहां ऐसा इंदोर में हुआ है रेटायर CSP प्रभाचोहान की पिटाई उनकी थानेदार बहु शद्धा सिंग दुआरा कर दी गई मामला इतना तूल पकड़ा कि थाने में रिपोर्ट हुई दोनों पक्छों ने एक दुसरे खिलाब रिपोर्ट लिखाई और प्रभाचोहान को तो अस्पताल में दाखिल करना पड़ा यहाँ पता चला है कि शद्धा सिंग अपनी मां और बहन के साथ आई थी और उन्होंने प्रभाचोहान को उनकी ही घर पर बुरी तरह से नकुल पीटा बलकि उन्हें कई जगे से काड़ भी लिए वे घायल भी हो उन्हें इलाज के लिए एमवाई अस्पताल ले जाया गय पता यह भी चला है कि उनकी बहु को थानेदार बनवाने में प्रभाचोहान का मातपूर्ण योगदान रहा है बहु शद्धा के छे माहा के बच्चे को अपनी ड्यूटी के दोरान वे संभाला करती थी और 2016-17 में शद्धा की पुलिस की जब ट्रेनिंग चल रही थी तब भी उन्होंने बच्चे को समाला और शद्धा को आगे बढ़ाया है वही बहु शद्धा आज सब इंस्पेक्टर बनने पर प्रभाचोहान उनके परिवार पर यह जुल्म ढा रही है ऐसा आरोग प्रभाचोहान की बेटी ने भी लगाया है प्रभाचोहान की बेटी स्वा प्रभाजोहन का इलाज चल रहा है। मेरी बेटी अंदर रूम में थी, प्रेगनेंसी में थी, प्रेगनेंट है तो उसको जाके ना उसकी छोटी बेन और मेरी पहुने स्पुम मारा।